हेलो दोस्तो आप समी का स्वागत है एक बार फिर से गेमिंग चैनल पर तो गाइस आज हम एक बोश्ट और लेकर आएं आपके बीच यदि आपको गेम अच्छा लगे तो चैनल को सिस्क्राइब कर लीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिएगा जिससे आपको मिले का एक अच्छा आउट आउट और तो गाइस इसे मारने के लिए हमें यहां पर बहुत ही तक निकों का प्रियोग करेंगे और इसे इसी तरह से मारते रहेंगे गाइस क्योंकि यह बहुत ही डेंजर है और यह मदुम की हमें सहत भी दे सकती है इसलिए इसे पकड़ना हमारे के लिए बहुत ही चलूरी है तब ही अचाना कंपर हमला और दोनों तरफ से इसे लेकिन शेट लेकिन हमारा कच्छा ही जड़ गया गाइस देखिए आग ही ने बुझ रही और हमें उशल कूद करके आपने आग बुझानी होगी और उसके बाद गाइस इसे इतना मारेंगे कि यह भूल जाए कि अपना काम और उसके बाद गाइस यह देखिए आग गिराता हुआ और हमारा शेश्य हमारा पार्ट इसे मानने के लिए पूरी तरह से तयार है लेकिन थोड़ सा उसको बचाना होगा गाइस क्योंकि वो डेमेज हो चुका है और उसके बाद इसने तो ह हमें इसी तरह से राउंड राउंड घूंते रहना है क्योंकि इसका काम नामारे पैट ही कर देंगे तो इसे अभी यहां पर बलाते हैं गाइस क्योंकि यह काफी डेमेज हो चुका है और दूसरे पैट को यहां पर हम छोड़ते हैं गाइस और उसके बाद इसे यह करने वाले थी गाइस तो अब हमें दूसरी तरफ से अटेक करना होगा क्योंकि यह यह काफी खतर नाक है गाइस तो थोड़ा सा और कोजिस करते हैं इसे डेमिज करने का लेकिन हमारा घोड़ा भी हमारा साथ देने के लिए पूरी तरह से तैयार और यह देखिए गाइस ये घोड़ा भी काफी लेकिन ये ओनो नो ये तो मारने वाला है गाइस थोड़ा सा और डेखते हैं अभी इसकी लाइफ थोड़ा बाकी है और जैसे ही इसकी लाइफ खतम होने वाली होगी इसे हम अपने पास बुला लेंगे क्योंकि इस को मरने से अच्छा है गईेश की थोड़ा सा इसका लाइफ बचे ओ और उसके बाद इसको हम फिर इससे दुबारा यूज़ कर सकते है और थोड़ा सा और इसे देमेज करेंगे और थोड़ा सा डेमेज करने के बाद गाइस इसे हम capture करने की कोशिस करेंगे तो इसके पीछे से capture करना है हमें तो थोड़ा सा और damage करते हैं गाइस और उसके बाद इसको capture करने की कोशिस करते हैं और थोड़ा सा और damage देते हैं गाइस ये देखिए गाइस इसके पीछे से capture करेंगे तो ये बहुत यह स़ानी से capture हो जाती है एंड इसको थोड़ सा औरफीट करना होगा उसके बाद इसको capture करने की को षज्च करेंगे तो थोड़ सा एंड इसके बाद इसने य Pak और यह देखिए गई सब graphite do no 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 भी थोड़ सा और डेमिच करना पडे गए से इसके बाद इसको केप्चर कर सकते हैं तो यह दिखें गाइस यह एनर्जी भी करने के बाद इसे केप्चर करेंगे यह 64 65 हो जा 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 यह इस तरह हमने अपना मेसिन कंप्लीट किया और अब मिलेंगे हम नेश्टी वीडियों पर तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद और अशे